Good morning India, welcome to Dharm Study. संकल्प हमारा भविष्य आपका के आज के एपिसोड में आज आप पॉलिटेक्निक एंट्रेंस Exam से संबंधित महत्वपूर्ण बायोलॉजी के प्रश्न देखेंगे, जो आने वाली परीक्षाओं के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण सिद्ध होंगे। इन्हीं सब शब्दों के साथ आप लोगों के परम उज्जवल भविष्य की कामना करते हुए मैं चैप्टर वाइज मैं वीडियो आप लोगों के सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ। उसका मैं प्रथम क्वेश्चन पढ़ रहा हूँ। तो आज का जैसा कि चैप्टर मैं पहले क्लियर कर देता हूँ, आज चैप्टर है आज का जगत कवक, अर्थात कवक से संबंधित प्रमुख समूह इसमें आप लोगों को बताए जाएंगे। अर्थात ये प्रश्नों का जो संकलन है वो कवक से संबंधित है, ये चैप्टर कवक से संबंधित है और आप लोगों को इसमें कवकों से संबंधित महत्वपूर्ण विषयों पर जानकारी मिलेगी। महत्वपूर्ण विषयों से संबंधित जो क्वेश्चन बने हैं उसकी आप लोगों को जानकारी मिलेगी। ये सभी परीक्षाओं में लगभग लगभग प्रश्न आए हैं कई कई परीक्षाओं में, और साथ ही साथ पॉलिटेक्निक एंट्रेंस के Exam के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। पॉलिटेक्निक के प्रीवियस ईयर परीक्षाओं में ये सब प्रश्न पूछे गए हैं, इनमें से कई ज़्यादा प्रश्न पूछे गए हैं। तो मैं प्रथम क्वेश्चन की ओर बढ़ रहा हूँ। प्रथम क्वेश्चन है मित्रों, कवकों का अध्ययन वनस्पति विज्ञान के किस शाखा के अंतर्गत करते हैं? प्रश्न एक बार रिवाइज कर देते हैं। कवकों का अध्ययन वनस्पति विज्ञान की शाखा के अंतर्गत करते हैं, अर्थात किस शाखा के अंतर्गत करते हैं? नंबर एक है शैवाल विज्ञान, नंबर दो है कोशिका विज्ञान, नंबर तीन है कवक विज्ञान, नंबर चार है केंद्रक विज्ञान। तो बिल्कुल सही उत्तर होगा कवक विज्ञान। कवकों का अध्ययन वनस्पति विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत करते हैं? कवक विज्ञान। नेक्स्ट प्रश्न को चलते हैं। ईस्ट में वर्धी जनन होता है, तो ईस्ट में वर्धी जनन क्या होता है? नंबर एक है अचल विषाणु द्वारा, नंबर दो है चल विषाणु द्वारा, और नंबर तीन है मुकुलन द्वारा, नंबर चार है इकाई नीट द्वारा। तो बिल्कुल सही उत्तर हो मुकुलन द्वारा ईस्ट में वर्धी जनन होता है। ध्यान दीजिएगा, वर्धी जनन ईस्ट में किस आधार पर होता है? मुकुलन द्वारा होता है। नेक्स्ट प्रश्न ग्रुप चलते हैं। प्रश्न ध्यान दीजिएगा, सभी सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट है। कोशिका कवक कोशिका में संचित होने वाला खाद्य पदार्थ है, तो क्या है कवक कोशिका में संचित होने वाला खाद्य पदार्थ? नंबर एक है मंड, नंबर दो है ग्लूकोज, नंबर तीन है फ्रुक्टोज, नंबर चार है ग्लाइकोजन। तो कवक कोशिका में संचित होने वाला खाद्य पदार्थ क्या है? ग्लाइकोजन है। ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। राइजोपस है, राइजोपस क्या है? तो नंबर एक ऑप्शन है मृत बीजी, नंबर दो ऑप्शन है परजीवी, नंबर तीन है पूर्ण मृतजीवी, नंबर चार है आपका स्वपोषी। तो बिल्कुल सही होगा राइजोपस क्या है? पूर्ण मृतजीवी है। नेक्स्ट प्रश्न चलते हैं। प्रथम प्रतिजैविक पृथक किया जाता है, तो प्रथम प्रतिजैविक पृथक किया जाता है किस प्रकार से? नंबर एक ऑप्शन है स्ट्रेप्टोमाइसिन, नंबर दो है टेरामाइसिन, नंबर तीन है पेंसिलिन, नंबर चार है उपरोक्त सभी। तो आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा प्रथम प्रतिजैविक पृथक किया जा, जाता है किसके माध्यम से? पेनिसिलिन के माध्यम से। ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट प्रश्न चलते हैं, निम्नलिखित में से किसे लाल फफूंद कहते हैं? नंबर एक ऑप्शन है एस परजिलस, नंबर दो ऑप्शन पेंसिलियस, नंबर तीन है म्यूकर और नंबर चार है न्यूरोस्पोरा। तो न्यूरोस्पोरा लाल फफूंद कहते हैं न्यूरोस्पोरा को, ध्यान दीजिएगा। कवक से बेहतरीन क्वेश्चनों का कलेक्शन धर्म Study आप लोगों के सामने प्रस्तुत कर रहा है। ऐसी स्थिति में आप लोग पूरी तरीके से तन्मयता के साथ वीडियो को देखिएगा, साथ ही साथ दोस्तों को thanks रूप अवश्य भेजिएगा जिससे वो भी फलीभूत हों। नेक्स्ट प्रश्न को चलते हैं, ईस्ट को कहते हैं, ईस्ट को क्या कहते हैं? नंबर एक है म्यूकर, नंबर दो है सैक्रोमाइसीज, नंबर तीन है एस्कोमाइसिटीन, नंबर चार ऑप्शन है उपरोक्त में से सभी। तो बिल्कुल सही उत्तर होगा ईस्ट को क्या कहते हैं? सैक्रोमाइसीज। नेक्स्ट प्रश्न चलते हैं, राइजोपस में जब बिना संयोजन के युग्मक युगाणु युग्माणु जैसी रचना बनाते तो इसे क्या कहते हैं? नंबर एक ऑप्शन कलियू कालियूमेला, नंबर दो ऑप्शन है मुकुल, नंबर तीन है अनसेक बीजाणु, नंबर चार है इनमें से कोई नहीं। तो आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा अनसेक बीजाणु। राइजोपस में जब बिना संयोजन के युग्मक युग युग्माणु जैसी रचना बनाते उसे क्या कहते हैं? अनमेष बीजाणु कहते हैं। ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट प्रश्न को चलते हैं, कवक मूल में कवकों का उच्च वर्ग के पौधों की जड़ों से संबंध को क्या कहते हैं? ध्यान दीजिएगा। नंबर एक ऑप्शन है परजीवी, नंबर दो ऑप्शन है मृतजीवी, नंबर तीन ऑप्शन जलोदभिद, नंबर चार ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो कवक मूल में कवकों का उच्च वर्ग के पौधों की जड़ों से संबंध को क्या कहते हैं? जलोदभिद कहते हैं। ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट प्रश्न चलते हैं, निम्नलिखित में कौन सा कवक नाशी है? तो ध्यान दीजिएगा। नंबर एक ऑप्शन डीडीटी, नंबर दो ऑप्शन बारडेक्स मिश्रण, नंबर तीन ऑप्शन है दो चार डी, नंबर चार ऑप्शन है काइनेटिन। तो बिल्कुल सही उत्तर होगा आपका बारडेक्स मिश्रण। बारडेक्स मिश्रण क्या है? कवकनाशी है। ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट प्रश्न को चलते हैं, राइजोपस की सामान्यतः किस नाम से जानते हैं? राइजोपस को सामान्यतः किस नाम से जानते हैं? ध्यान दीजिएगा। तो नंबर एक है काला फफूंद, नंबर दो है नीला फफूंद, नंबर तीन है हरा फफूंद, नंबर चार है क्राउन गाल। तो बिल्कुल सही होगा राइजोपस सामान्यतः किस नाम से जानते हैं? काला फफूंद के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट प्रश्न को चलते हैं, कवक में धागे के आकार के तंत्र को क्या कहते हैं? नंबर एक ऑप्शन है कोनिडियम, नंबर दो ऑप्शन है बीजाणुधानी, नंबर तीन है कवक तंतु, नंबर चार इनमें से कोई नहीं। तो कवक में धागे के आकार के तंत्र को क्या कहते हैं? कवक तंतु कहते हैं। नेक्स्ट प्रश्न को चलते हैं। राइजोपस में लैंगिक संलयन, ध्यान दीजिएगा प्रश्न रिपीट कर देते हैं। राइजोपस में लैंगिक संलयन किसके बीच होता है? ध्यान दीजिएगा प्रश्न को। नंबर एक ऑप्शन है दो युग्मन धानियों के बीच, नंबर दो ऑप्शन है दो कवक सूत्रों के बीच, नंबर तीन ऑप्शन दो बीजाणु धानियों के बीच, नंबर चार ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। तो आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा दो युग्मक धानियों के बीच राइजोपस में लैंगिक संलयन होता है। नेक्स्ट प्रश्न को चलते हैं। कालियोमेला जो एक विशेष प्रकार की रचना है, यह निम्न में से किसकी बीजाणुधानी में पाई जाती है? ध्यान दीजिएगा। नंबर एक ऑप्शन है यूलोथ्रिक्स, नंबर दो ऑप्शन है स्पायरोगायरा, नंबर तीन ऑप्शन है राइजोपस, नंबर चार है जीवाणु। तो बिल्कुल सही होगा कालियोमेला जो एक विशेष प्रकार की रचना है निम्न में से बीजाणुधानी में पाई जाती है, किसमें? राइजोपस में। ध्यान दीजिएगा राइजोपस में। नेक्स्ट प्रश्न को चलते हैं। शर्करा का ईस्ट द्वारा किण्वीकरण करने पर कौन सा उत्पाद, ध्यान दीजिएगा, प्राप्त होता है? नंबर एक ऑप्शन है आपका यहाँ पे देखिए एथिल अल्कोहल, नंबर दो ऑप्शन है मेथिल अल्कोहल, नंबर तीन है ग्लूकोज फ्रुक्टोज, नंबर तीन है फिनोन। तो, तो आपका बिल्कुल सही होगा शर्करा का ईस्ट द्वारा किण्वीकरण करने पर कौन सा उत्पाद प्राप्त होता है? एथिल अल्कोहल प्राप्त होता है। नेक्स्ट प्रश्न चलते हैं। मार्टिन 1955 ने कवकों को कितने उपभागों में विभाजित किया था? मार्टिन नामक वैज्ञानिक ने कितने भागों में विभाजित किया था? ऑप्शन है नंबर एक चार, नंबर दो छः, नंबर तीन तीन, नंबर चार दस। तो बिल्कुल सही उत्तर होगा तीन। मार्टिन 1955 में इन्होंने बताया कि तीन भागों में डिवाइड करके कवकों को, कवक को तीन भागों में, अर्थात मार्टिन के अनुसार कवक कितने उपभागों में विभाजित हैं? तीन। नेक्स्ट प्रश्न चलते हैं। ईस्ट तीव्र गति से वृद्धि करता है। नंबर एक ऑप्शन है गोबर, गाय के गोबर में, नंबर दो ऑप्शन शर्करा के विलयन में, नंबर तीन ऑप्शन शुद्ध जल में, नंबर चार ऑप्शन उपरोक्त में से सभी। तो आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा ईस्ट तीव्र गति से वृद्धि करते हैं किसमें? शर्करा के विलयन में। नेक्स्ट प्रश्न को चलते हैं। ईस्ट है, नंबर एक ऑप्शन है परजीवी, नंबर दो ऑप्शन मृतजीवी, नंबर चार है जलोदभिद, नंबर चार है इनमें से कोई नहीं। तो ईस्ट क्या है? मृतजीवी है। ध्यान दीजिएगा।
नेक्स्ट प्रश्न चलते हैं। सन 1943 में बंगाल में धान की फसल निम्न में से किस कवक के कारण नष्ट हुई वह और वहाँ पर अकाल पड़ा? नंबर एक ऑप्शन है राइजोपस, नंबर दो ऑप्शन है हेलमिन्थोस्पोरियम, नंबर तीन ऑप्शन सहजीवी, नंबर चार है आल्टेरनेरिया सोलेनी। तो बिल्कुल सही उत्तर होगा हेलमिन्थोस्पोरियम, वहाँ पर अकाल पड़ा था। सन 1943 में बंगाल में धान की फसल इसी कवक के कारण नष्ट हुई थी। किस कवक के कारण? हेलमिन्थोस्पोरियम के कारण। ध्यान दीजिएगा, इसी कारण अकाल पड़ी थी। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप लोग इस प्रश्न को अलग से भी नोट कर सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न चलते हैं। आवासीय कवक जाल पाया जाता है। नंबर एक ऑप्शन है ईस्ट में, नंबर दो ऑप्शन है राइजोपस में, नंबर तीन है एस पी एस परजिलस में, नंबर चार ऑप्शन सिनकाइट्रियम में। तो बिल्कुल सही उत्तर होगा आभासिक कवक जाल पाया जाता है किसमें? ईस्ट में। नेक्स्ट प्रश्न को चलते हैं। ड्यूरीमो ड्यूरीरोमाइसिटीज में अनुपस्थित है। नंबर एक ऑप्शन है लैंगिक जनन, नंबर दो ऑप्शन है अलैंगिक जनन, नंबर तीन ऑप्शन कवक जाल, नंबर चार है बीजाणु। तो आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा आपका, ध्यान दीजिएगा, लैंगिक जनन। लैंगिक जनन ड्यू ड्यूटीरोमाइसिटीज में अनुपस्थित होता है लैंगिक जनन में। नेक्स्ट प्रश्न चलते हैं। आलू की उत्तर भावी पछेता अंगमारी रोग किस कवक के कारण होता है? ध्यान दीजिएगा, उत्तर भावी या पछेता दोनों नाम एक ही है। अंगमारी रोग किस अवस्था, किस कवक के कारण होता है? तो नंबर एक ऑप्शन है फाइटोफथोरा इन्फेस्टांस, जो कि गलत है। नंबर दो ऑप्शन पेनिसिलिन, ये भी गलत है। नंबर तीन ऑप्शन है आल्टेर आल्टेरनेरिया सोलेनी, नाम टफ है, ध्यान दीजिएगा, रट लीजिएगा। नेक्स्ट चौथा है आपका उपरोक्त में से सभी। तो बिल्कुल सही उत्तर होगा आल्टेरनेरिया सोलेनी कवक के कारण आलू में उत्तर भावी या पछेता अंगवारी रोग होता है। नेक्स्ट प्रश्न चलते हैं। निम्न में कौन सा विटामिन ईस्ट से प्राप्त होता है? तो विटामिन बी ईस्ट से प्राप्त होता है, विटामिन सी भी दिया गया है, विटामिन डी भी दिया गया तीसरे में ऑप्शन में, चौथे ऑप्शन विटामिन ए, ये सभी गलत हैं। विटामिन बी से जो है ईस्ट, विटामिन बी से ईस्ट प्राप्त किया जाता है। ध्यान दीजिएगा, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है। नेक्स्ट प्रश्न चलते हैं। ईस्ट के हैप्लोबायोटिक जीवन चक्र में एक एस्कस में कितने एस्को बीजाणु होते हैं? तो ध्यान दीजिएगा, ईस्ट के हैप्लोबायोटिक जीवन चक्र में एक एस्कस में कितने एस्को बीजाणु होते हैं? नंबर एक चार, नंबर दो छः, नंबर तीन है आठ, नंबर चार है दस। तो आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा आपका आठ। ईस्ट के हैप्लोबायोटिक जीवन चक्र में एक एस्कास में कितने एस्को बीजाणु होते हैं? आठ। नेक्स्ट प्रश्न चलते हैं, निम्न में से खाने योग्य कवक है। तो खाने योग्य कवक क्या है? नंबर एक ऑप्शन राइजोपस, नंबर दो ऑप्शन है ए गौरिकस, नंबर तीन ऑप्शन पेंसिलियस, नंबर चार है म्यूकर। तो आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा ए गौरिकस निम्न में से खाने योग्य कवक है। नेक्स्ट प्रश्न चलते हैं, विषम जालिकता की खोज निम्न में से किसने किया? तो विषम जालिकता की खोज किसने किया? नंबर एक ऑप्शन है डार्विन ने, नंबर दो ऑप्शन मार्टिन ने, नंबर तीन है ब्लेस्की ने, नंबर चार ऑप्शन है आपका डगलस ने। तो बिल्कुल सही उत्तर होगा विषम जालिकता की खोज किसने की? ब्लेसी ने किया था। नेक्स्ट प्रश्न चलते सभी कवकों में क्या होता है? सभी कवकों में पर्णहरिम उपस्थित होता है। नंबर दो ऑप्शन पर्णहरिम अनुपस्थित होता है। नंबर तीन ऑप्शन श्वेत पर्णी उपस्थित होता है। तो नंबर चार ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। तो बिल्कुल सही उत्तर होगा पर्णहरिम अनुपस्थित होता है। ध्यान दीजिएगा प्रश्न को, इंपॉर्टेंट है। पर्णहरिम अनुपस्थित रहता है। सभी सभी कवकों में क्या होता है? पर्णहरिम क्या होता है? अनुपस्थित होता है। ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट प्रश्न चलते हैं, राइजोपस में जनन होता है। नंबर एक ऑप्शन है केवल अलैंगिक, नंबर दो ऑप्शन केवल लैंगिक, नंबर तीन ऑप्शन वर्धी अलैंगिक तथा लैंगिक, नंबर चार ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। तो वर्धी अलैंगिक तथा लैंगिक राइजोपस में क्या होता है? जनन होता है। नेक्स्ट प्रश्न चलते हैं, आलू की अंग अग्र अंगमारी रोग किस कारण किस कवक के कारण से होता है? तो नंबर एक ऑप्शन है फाइटोफथोरा इनफेस्टांस, जो कि गलत है। नंबर दो ऑप्शन पेंसिलियस लियम पेंसिलियम, ये भी गलत है। आपका दूसरा ऑप्शन है, इसमें तीसरा ऑप्शन की ओर बढ़ते हैं, अल्टेनेरिया सोलेनी, और चौथा ऑप्शन इनमें से ऊपर सभी, तो ये बिल्कुल सही आपका होगा अल्टेनेरिया सोलोनी। आलू की अग्र अंगमारी रोग इसी कवक के कारण होता है, अल्टेनेरिया सोलोनी के कारण होता है। ध्यान दीजिएगा, ये कवक का नाम है। नेक्स्ट प्रश्न को चलते हैं, कवक के द्वारा मनुष्य में कौन सा रोग उत्पन्न होता है? तो कवक के द्वारा नंबर एक है हैजा, नंबर दो है खसरा, नंबर तीन है दाद, नंबर चार है काली खांसी। तो आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा दाद जो है कवक के कारण होता है मनुष्यों में। नेक्स्ट प्रश्न को चलते हैं, निम्न में से किसमें जल का अभाव लैंगिक जनन संभव है? प्रश्न रिपीट करते हैं, निम्न में से किसमें जल के अभाव में भी लैंगिक जनन संभव है? तो जल के अभाव में भी लैंगिक जनन संभव है किसमें? ऑप्शन है रिक्सिया में, ध्यान दीजिएगा। नंबर दो ऑप्शन है राइजोपस में, नंबर तीन ऑप्शन है यूलोथ्रिक्स में, नंबर चार है ऑप्शन है स्पायरोगायरा में। तो आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा राइजोपस में। निम्न में से किसमें जल के अभाव में भी लैंगिक जनन होता है? तो राइजोपस में। सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट हैं, आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर प्रीवियस ईयर की जो प्लेलिस्ट बनी हुई है उसमें ज़रूर देखिएगा जो क्वेश्चन है, और साथ ही साथ इस ईयर के जितने भी वीडियो हैं उसका आप लोगों को प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे और उसको जो है प्लेलिस्ट के आधार पर आप लोग क्लियर करके सब पढ़िएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोग जो है इसका पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं और स्पेशल ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं पॉलिटेक्निक के छा-, सभी छात्र। तो इसका पीडीएफ भी आप लोगों को जल्द से जल्द प्रोवाइड करवा दिया जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। नेक्स्ट प्रश्न को चलते हैं। गेहूं का काला स्तंभ कीट रोग किस कवक के कारण होता है? नंबर एक ऑप्शन है एल्बुडो कैंडिडा, नंबर दो ऑप्शन है हेलमिंथोस्पोरियम, नंबर तीन ऑप्शन है राइजोपस, नंबर चार ऑप्शन है पक्सीनिया ग्रेमिनिस ट्रिटसाई। तो आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा पक्सीनिया ग्रेमिनिस ट्रिटसाई। गेहूं का काला स्तंभ कीट रोग इसी कवक के कारण होता है। ध्यान दीजिएगा, नाम टफ है, इसको आप लोग ध्यान से रिपीट करके पढ़ लीजिएगा, याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट प्रश्न को चलते हैं। प्रश्न है, निम्न में से किसके द्वारा गैलिक अम्ल प्राप्त किया जाता है? नंबर एक ऑप्शन है पेनिसिलियम ग्लाकम, नंबर दो ऑप्शन है पेनिसिलियम नोटेटम, नंबर तीन ऑप्शन है पेनिसिलियम क्रिसोजेनम, नंबर चार ऑप्शन उपरोक्त में से सभी। तो आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा आपका पेनिसिलियम ग्लाकम, ये जो है गैलिक अम्ल प्राप्त किया जाता है इसी के द्वारा। नेक्स्ट प्रश्न पर चलते हैं। सैकेरोमाइकोट्स लुडविगी किस प्रकार का जीवन चक्र प्रदर्शित करता है? नंबर एक ऑप्शन है हैप्ला डिप्लोबायोटिक, नंबर दो है हैप्लोबायोटिक, नंबर तीन ऑप्शन है डिप्लोबायोटिक, उपरोक्त में से सभी। तो आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा डिप्लोबायोटिक सैकेरोमाइकोट्स लुडविगी एक जीवन चक्र प्रदर्शित करता है किस प्रकार का? तो ये है डिप्लोबायोटिक प्रकार का जीवन चक्र प्रदर्शित करता है। प्रश्न आप लोगों को टफ लगेंगे क्योंकि कुछ वीडियो ऐसी आप लोगों को मिलेंगी, कुछ क्वेश्चन ऐसे मिलेंगे वीडियो में जो टफ होंगे, तो उसको आप लोग कई बार रिवाइज करके पढ़ सकते हैं।
तो मैं आशा करता हूँ आप लोगों को समझ में आएगा। वीडियो को कम से कम पाँच बार अवश्य देखिए, साथ ही साथ जो ज़्यादा टफ क्वेश्चन लगे याद करने में दिक्कत हो उनको अपने कॉपी में नोट करें। नेक्स्ट प्रश्न चलते हैं। ईस्ट की कोशिका भित्ति बनी होती है। नंबर एक ऑप्शन है पेक्टन की, नंबर दो ऑप्शन है सेलुलोज की, नंबर तीन ऑप्शन है ग्लूकन तथा मैनन की, नंबर चार ऑप्शन है पैक्टोस की। तो बिल्कुल सही उत्तर होगा ग्लूकन तथा मैनन की ईस्ट की कोशिका भित्ति बनी होती है। नेक्स्ट प्रश्न को चलते हैं। सैकरोमाइसीज सेरिबेसी में निम्न में से किस प्रकार का जीवन चक्र पाया जाता है? नंबर एक ऑप्शन है डिप्लोबायोटिक, नंबर दो ऑप्शन है हैप्लो डिप्लोबायोटिक, नंबर तीन ऑप्शन है हैप्लोबायोटिक, नंबर चार ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। तो आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा हैप्लो डिप्लोबायोटिक। सैकरोमाइसिस सेरुबेसी में जीवन चक्र पाया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न को चलते हैं। एल एस डी है क्या है? नंबर एक ऑप्शन है एक उत्तेजक है, नंबर दो ऑप्शन है चंचलता पैदा करने वाला है, नंबर एक शांत प्रदान करने वाला, नंबर चौथा ऑप्शन है बी भर्मी है। एल एस डी ऑप्शन में इसे दे देगा, एल एस डी क्या है ऑप्शन इसी इसी तरीके से दिया रहेगा, बी भर्मी होता है। नेक्स्ट प्रश्न चलते हैं। निम्न में से किसके लैंगिक जनन में संयुग्मक बनते हैं? नंबर एक ऑप्शन पेनिसिलियम, नंबर दो ऑप्शन है एगैरिकस, नंबर तीन ऑप्शन है एस्परजिलस, नंबर चार है राइजोपस। तो राइजोपस नंबर चार ऑप्शन आपका सही होगा। निम्न में से किसके लैंगिक जनन में संयुग्मक बनते हैं? राइजोपस में संयुग्मक बनते हैं। अब नेक्स्ट प्रश्न चलते हैं। ईस्ट में अभाव होता है, किसका अभाव होता है? नंबर एक कायिक जनन का, नंबर दो है लैंगिक जनन का, नंबर तीन है एस्केस का, और नंबर चार है कवक जल का। तो बिल्कुल सही उत्तर होगा ईस्ट में अभाव होता है कवक जल का। नेक्स्ट प्रश्न चलते हैं। अब ग्लूकोनिक अम्ल प्राप्त होता है, नंबर एक ऑप्शन है एस्परजिलस नाइजर से, नंबर दो ऑप्शन है एस्परजिलस ओराइजे से, नंबर तीन ऑप्शन एस्परजिलस बेंटीआई से, नंबर चार इनमें से कोई नहीं। तो आपका ग्लूकोनिक अम्ल प्राप्त होता है एस्परजिलस नाइजर से। नेक्स्ट प्रश्न चलते हैं। ईस्ट के डिप्लोबायोटिक जीवन चक्र में एस्कस से बनते हैं। नंबर एक है चार एस्को बीजाणु, नंबर दो है आठ एस्को बीजाणु, नंबर तीन है दस एस्को बीजाणु, नंबर छः है आपके इसको बहु जाणु, तो मतलब कई प्रकार के इसमें हों तो इसको बहुजाणु कहते हैं, अर्थात छः प्रकार के इसमें होते हैं। तो ये ईस्ट के डिप्लोबायोटिक जीवन चक्र में इसके बनते हैं किसमें? चार इसको बीजाणु से। नेक्स्ट प्रश्न चलते हैं। ईस्ट में तीन प्रकार के पीढ़ी एकांतरण का अध्ययन किया जाता है। नंबर एक ऑप्शन है गलिर मोंड ने यह बताया था, और नंबर दो ऑप्शन है डगलस ने, नंबर तीन है फ्लेमिंग ने, नंबर चार है रॉबर्ट हुक ने। तो बिल्कुल सही उत्तर होगा। ईस्ट में तीन प्रकार के पीढ़ी एकांतरित का अध्ययन किया, किसने किया? गालर मोंड जी ने किया। वैज्ञानिक का नाम है। नेक्स्ट प्रश्न चलते हैं, ध्यान दीजिएगा। एफ्लाटॉक्सिन उत्पन्न करने वाला कवक है। नंबर एक ऑप्शन है एस्परजिलस फ्लेवस, नंबर दो ऑप्शन है एगैरिकस, नंबर तीन ऑप्शन ईस्ट, नंबर चार ऑप्शन है आपका सिस्टोपस। तो आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा एफ्लाटॉक्सिन उत्पन्न करने वाला कवक क्या है? एस्परजिलस फ्लेवस। पहला ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा। ध्यान दीजिएगा, सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट प्रश्न की चलते हैं। राइजोपस में अर्धसूत्री विभाजन होता है। नंबर एक ऑप्शन है अलैंगिक जनन के समय, और नंबर दो ऑप्शन है आपका युग्माणु के अंकुरण के समय, नंबर तीन ऑप्शन है युग्मक धानी के निर्माण के समय, नंबर चार है बीजाणु धानी के निर्माण के समय। तो आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा युग्माणु के अंकुरण के समय क्या होता है? राइजोपस में अर्धसूत्री विभाजन होता है। नेक्स्ट प्रश्न को चलते हैं। वर्ग एस्कोमाइसिटीज के अंतर्गत आता है। नंबर एक ऑप्शन राइजोपस, नंबर दो है एगैरिकस, नंबर तीन है ईस्ट, नंबर चार है एल्बुगो। तो नंबर चार ऑप्शन है एल्बुगो। वर्ग एस्कोमाइसिटीज के अंतर्गत आता है, क्या आता है? ईस्ट। नेक्स्ट प्रश्न चलते हैं। ईस्ट कोशिका में मुख्य विकर होता है, क्या है? नंबर एक ऑप्शन माल्टेस, नंबर दो ऑप्शन जाइमेस, नंबर तीन है एमाइलेस, नंबर चार ऑप्शन है लाइपेज। बिल्कुल सही उत्तर होगा ईस्ट कोशिका में मुख्य विकर क्या होता है? जाइमेस। नेक्स्ट प्रश्न चलते हैं। जब कवक का संपूर्ण शरीर जनन अंगों के निर्माण में भाग लेता है तो उसे कहते हैं, क्या कहते हैं? पूर्ण कायिक फलिक या होलोकार्पिक। नंबर दो ऑप्शन है एपिकार्पिक, नंबर तीन ऑप्शन अंशकाय फलिक या यूकार्पिक, नंबर चार ऑप्शन है एकार्पिक। तो बिल्कुल सही उत्तर होगा पूर्ण काय फलिक या होलोकार्पिक। जब कवक का संपूर्ण शरीर जनन अंगों के निर्माण में भाग लेता है तो उसे क्या कहते हैं? पूर्ण काय फलिक या होलोकार्पिक। नेक्स्ट प्रश्न पर चलते हैं। इमारती लकड़ी को नष्ट करने वाली कवक है। नंबर एक है पॉलीपोरस, नंबर दो है आल्टरनोरिया, नंबर तीन ऑप्शन है एस्परजिलस, नंबर चार है उपरोक्त में से सभी। तो इमारती लकड़ी को नष्ट करने वाली कवक क्या है? पॉलीपोरस। ऑप्शन पहला ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा।
इम्पॉर्टेंट प्रश्नों का जो कलेक्शन धर्म स्टडी में आप लोग देख रहे हैं, तो ये आप लोगों का मैं तहे दिल से स्वागत करता हूँ एक बार फिर से। और साथ ही साथ आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि आप लोग वीडियो को देखने के बाद जितने भी सोशल साइटें हैं उनमें आप लोग ज़रूर इसको प्रेषित करें, सेंड करें, शेयर करें। और साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जितने भी साइटें आप लोगों को दी गई हैं, फेसबुक, टेलीग्राम, व्हाट्सअप और साथ ही साथ आपको दिया गया है उसमें ट्विटर, टेलीग्राम, ये सबसे जुड़ने का प्रयास कीजिए। इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए। पोष पोषक की दृष्टि से कवक होते हैं। नंबर एक है स्वपोषी, नंबर दो है विविध पोषी, नंबर तीन है परजीवी, नंबर चार इनमें से कोई नहीं। तो आपका पोषक की दृष्टि से कवक होते हैं विविध पोषी होते हैं। नेक्स्ट प्रश्न चलते हैं, चल बीजाणु अनुपस्थित होते हैं। तो चल बीजाणु अनुपस्थित होते हैं किसमें? एल्बोगो में। नंबर दो ऑप्शन है राइजोपस में, नंबर तीन है यूलोथ्रिक्स में, नंबर चार है इनमें से इन सभी में। तो आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा राइजोपस में। राइजोपस में क्या होता है? चार बीजाणु अनुपस्थित होते हैं। नेक्स्ट प्रश्न को चलते हैं, मूंगफली में टिक्का रोग, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, कभी चर्चा में रहा है, ध्यान दीजिएगा। तो ये मूंगफली में टिक्का रोग का कारण क्या है? नंबर एक ऑप्शन है आल्टरनेरिया, नंबर दो ऑप्शन है सिस्टोपस, नंबर तीन है सर्कोस्पोरा, नंबर चार ऑप्शन है हेलमिंथोस्पोरियम। तो बिल्कुल सही उत्तर होगा सर्कोस्पोरा मूंगफली में टिक्का रोग का कारण है, ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट प्रश्न चलते हैं, प्रश्न हेल्पोडिप्लोबायोटिक प्रकार का जीवन चक्र पाया जाता है किसमें? नंबर एक ऑप्शन है सैकरोमाइसीज सेरिबेरी में, नंबर दो ऑप्शन सैकरोमाइकोड्स लुडविगी में, और नंबर तीन ऑप्शन है साइजो सैकरोमाइसीज ऑक्टोस्पोरस में, नंबर चार ऑप्शन इनमें से सभी। तो आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा सैकरोमाइसीज सेरिबेरी में हैप्लोडिप्लोबायोटिक प्रकार का जीवन चक्र पाया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न पर चलते हैं, ईस्ट महत्वपूर्ण स्रोत है। नंबर एक ऑप्शन प्रोटीन का, नंबर दो ऑप्शन वसा का, नंबर तीन ऑप्शन विटामिन का, नंबर चार है ऑप्शन राइबोफ्लेविन का। तो ध्यान दीजिएगा ईस्ट महत्वपूर्ण स्रोत किसका है? राइबोफ्लेविन का। ध्यान दीजिएगा, चौथा ऑप्शन आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा। अब नेक्स्ट प्रश्न को चलते हैं, पादपों में कवक मूल उपयोगी होता है। नंबर एक नाइट्रोजन स्थिरीकरण में, नंबर दो ऑप्शन जल अवशोषण में, नंबर तीन ऑप्शन है हानिकारक जीवों को मारने में, नंबर चार इनमें से कोई नहीं। तो पादपों में कवक मूल उपयोगी होता है जल अवशोषक में। नेक्स्ट प्रश्न पर चलते हैं, वैकल्पिक परजीवी वह है जो, ऑप्शन है केवल जीवित पोषक से ही भोजन प्राप्त करता है, नंबर दो ऑप्शन है मृत पदार्थों से भोजन प्राप्त कर लेता है, नंबर तीन ऑप्शन प्रायः मृत जीवी होता है परंतु परिस्थितिवश परजीवी भी हो सकता है, और आपका प्रायः मृतजीवी होता है, परंतु परिस्थितिवश परजीवी भी हो सकता है। आपका तीसरा ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। चौथा ऑप्शन आपका गलत है। समान रूप से परजीवी किंतु कभी कभी मृतजीवी भी हो सकता है, तो ये भी ऑप्शन आपका गलत है। और आपका पहला और दूसरा ऑप्शन भी गलत है। तो प्रायः मृतजीवी होता है, परंतु परिस्थितिवश परजीवी हो सकता है, वैकल्पिक परजीवी वही होता है। ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट प्रश्न चलते हैं। निम्न में कौन एक परजीवी कवक है? नंबर एक ऑप्शन राइजोपस, नंबर दो है म्यूकर, नंबर तीन है आपका एल्बुगो, नंबर चार है एगेरिक्स। तो बिल्कुल सही उत्तर होगा निम्न में कौन सा एक परजीवी कवक है? एल्बुगो परजीवी कवक है। नेक्स्ट प्रश्न को चलते हैं अब, जो कि आप लोगों के लिए है। निम्न में से कौन सा कवक विषैला है? तो इसमें कौन सा कवक विषैला है इसको आप लोग बताएंगे। एगैरिकस, इसके बारे में आप लोगों को बताना है, ये विनर प्रश्न है आज के एपिसोड का। नंबर दो ऑप्शन है एमेनिटिक, एमेनिटा, नंबर तीन है मर्किला, और चौथा ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। आप लोगों को बताना है, यदि आप लोग बताते हैं तो आप लोग विनर विजेता बनेंगे। नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों का नाम अवश्य लिया जाएगा। तो इसका उत्तर आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न को चलते हैं। राइजोपस संबंधित है। नंबर एक ऑप्शन वर्ग फाइकोमाइसिटीज से, नंबर दो ऑप्शन वर्ग एस्कोमाइसिटीज से, नंबर तीन ऑप्शन है वर्ग बेसिडियोमाइसिटीज से, नंबर चार ऑप्शन वर्ग ड्यू ड्यूटीरोमाइसिटीज से। तो बिल्कुल सही उत्तर होगा राइजोपस संबंधित है वर्ग फाइकोमाइसिटीज से। तो बिल्कुल सही उत्तर होगा राइजोपस संबंधित है। नेक्स्ट प्रश्न चलते हैं। निम्न मानव रोगों में से कौन सा रोग कवक के कारण होता है? नंबर एक ऑप्शन है एस्परजिलस, नंबर दो ऑप्शन है दाद, नंबर तीन है मोनिलियसिस, नंबर चार ऑप्शन ये सभी रोग। तो निम्न में मानव रोगों में से कौन सा रोग कवक के कारण होता है? ये सभी रोग, ध्यान दीजिएगा, इसमें से सभी ये सभी होगा, कोई केवल एक नहीं होगा। तो ये आपका एस्परजिलस, दाद, मोनिलियसिस, ये सभी रोग क्या होते हैं? कवक के कारण होते हैं। ध्यान दीजिएगा, इसमें से कोई एक नहीं होगा, सभी हो गए। ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट प्रश्न को चलते हैं। एगैरिकस निम्न में से किस वर्ग का सदस्य है? नंबर दो एक ऑप्शन है एस्कोमाइसिटीज, नंबर दो ऑप्शन है बेसिडियोमाइसिटीज, नंबर तीन ऑप्शन फाइकोमाइसिटीज, नंबर चार ऑप्शन ड्यूटीरोमाइसिटीज। तो बिल्कुल सही उत्तर होगा एगैरिकस निम्न में से किस वर्ग का सदस्य है? बेसिडियोमाइसिटीज का सदस्य है। एस्गेरिकस निम्न में से किस वर्ग का सदस्य है? बेसिडियोमाइसिटीज का सदस्य है। नेक्स्ट प्रश्न को चलते हैं। निम्न में भारतीय कवक विज्ञान जनक किसे कहा जाता है? तो नंबर एक ऑप्शन है केसी मेहता, नंबर दो ऑप्शन है आपका मुंडकर, नंबर तीन ऑप्शन है बटलर, नंबर चार है मुखर्जी। तो बटलर बिल्कुल सही उत्तर होगा। भारतीय कवक विज्ञान का जनक बटलर जी को कहा जाता है। काफ़ी ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अब नेक्स्ट प्रश्न चलते हैं। कवकों में निम्न श्रेणी से उच्च श्रेणी की ओर लैंगिकता है, क्या है? नंबर एक ऑप्शन बढ़, बढ़ती जाती है, नंबर दो ऑप्शन है घटती जाती है, नंबर तीन ऑप्शन है प्रभावित नहीं होती, नंबर चार ऑप्शन सही कथन, सभी कथन सत्य हैं। तो आपका कवकों में निम्न श्रेणी से उच्च श्रेणी की ओर लैंगिकता क्या होती है? घटती है। नेक्स्ट प्रश्न चलते हैं। कवक को अभिरंजित किया जाता है, तो कवक को अभिरंजित किया जाता है सेफ्रिन द्वारा, नंबर दो ऑप्शन कॉटन ब्लू द्वारा, नंबर तीन ऑप्शन है फेहलिंग विलयन द्वारा, नंबर चार है आयोडीन विलयन द्वारा। तो कॉटन ब्लू द्वारा कवक को अभिरंजित किया जाता है, कॉटन ब्लू द्वारा कवक को अभिरंजित किया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न को चलते हैं। ईस्ट प्रचुर संख्या में पाया जाता है। नंबर एक ऑप्शन नम रोटी पर, नंबर दो ऑप्शन गोबर में, नंबर तीन ऑप्शन वसायुक्त कार्बनिक पदार्थों पर, नंबर चार है शर्करायुक्त कार्बनिक पदार्थों पर। तो शर्करायुक्त कार्बनिक पदार्थों पर ईस्ट प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये, नोट कीजिएगा प्रश्न को। नेक्स्ट प्रश्न को चलते हैं। कवक सूत्र कवक जाल बनाते हैं, आवासिक कवक जाल बनता है। नंबर एक ऑप्शन है ईस्ट में मुकुलन क्रिया में, नंबर दो ऑप्शन है राइजोपस में लैंगिक जनन के समय, नंबर तीन ऑप्शन है सिनकाइट्रियम में अलैंगिक जनन में, नंबर चार ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। तो कवक सूत्र कवक जाल बनाते हैं, आवासीय कवक जाल बनता है ईस्ट में मुकुलन क्रिया में। ध्यान दीजिएगा, प्रश्न इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट प्रश्न चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, वर्ग ड्यूटीरोमाइसिटीज को फंजाई इम फर्टाई भी कहा जाता है, फंजाई इम्फर्टाई भी कहा जाता है, क्योंकि इसमें क्या होता है, लैंगिक जनन उपस्थित होता है। नंबर दो ऑप्शन है कोशिका भित्ति नहीं होती, नंबर तीन कवक जाल अनुपस्थित होता है, तो आपका बिल्कुल सही, और चौथा ऑप्शन है अलैंगिक जनन अनुपस्थित होता है, तो आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा लैंगिक जनन अनुपस्थित उपस्थित होता है, इसमें लैंगिक जनन उपस्थित होता है। वर्ग ड्यूटेरोमाइसिटीज को फंजाई इम्फर्टाइज टाई भी कहा जाता है, लैंगिक जनन अनुपस्थित होने के कारण इसको कहा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न को चलते हैं, ध्यान दीजिएगा।
प्रश्न इंपॉर्टेंट है, निम्न में से कौन सी खाई जाने वाली फफूंद है? तो खाई जाने वाली फफूंद कौन सी है? नंबर एक है म्यूकर, नंबर दो ऑप्शन मर्किला, नंबर तीन ऑप्शन पक्सनिया और नंबर चार ऑप्शन है अस्टिलैगो। तो बिल्कुल सही उत्तर होगा मर्किला एक खाए जाने वाली क्या है? फफूंद है। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा, प्रश्न काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और आशा करते हैं ये सभी प्रश्न आप लोगों को कवक से संबंधित जो आप लोगों को प्रश्न बताए गए, ये सभी प्रश्न आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगे होंगे। डी फार्मा के छात्र और सभी जितने भी पॉलिटेक्निक के बायोलॉजी से संबंधित प्रश्न आने के लिए पूरी तरीके से पढ़ रहे हैं Exam देने के लिए, तो वो ये सभी प्रश्न उन लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन सिद्ध होंगे। इसका पीडीएफ भी आप लोगों को मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप लोग पढ़िएगा। और कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पॉलिटेक्निक का स्पेशल ग्रुप बना है, उसमें आप जुड़िएगा, क्योंकि लाइव क्लास में जल्द ही आप लोगों को बहुत सारी चीज़ें जानने को मिलेंगी। जैसे ही लाइव क्लास ओपन होगा उसी तरीके से आप लोगों को पूरी तरीके से इसमें जानकारी होगा। Face to face live class की बात मैं कर रहा हूँ। नेक्स्ट आगे मैं बताता हूँ कि आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर जितनी भी सोशल साइटें दी गई हैं, फेसबुक, टेलीग्राम और साथ ही साथ फेसबुक का जो ग्रुप दिया गया है उससे जुड़िएगा, और टेलीग्राम से जुड़िएगा, और साथ ही साथ इंस्टाग्राम से भी जुड़िएगा, ट्विटर पे फॉलो कीजिएगा। यही सब आपका thank you होगा मेरे मित्रों। और साथ ही साथ आप लोग स्पेशल जो एक बार मैं फिर से कह रहा हूँ, व्हाट्सअप ग्रुप बना है पॉलिटेक्निक का, उससे अवश्य जुड़िएगा। आप सबके उज्जवल भविष्य की कामना करते हुए मैं अब नेक्स्ट डे मिलूँगा, तब तक के लिए जय हिंद, जय युवा।